जैसा कि मैंने बताया था कि UPNHM का जो भी सत्रह तारीख वाला Notification आया था, सत्रह हज़ार पोस्ट पे staff nurse, ANM, lab technician और फार्मेसी की, तो जो Notification कल आया था सत्रह तारीख में, वो Notification आपने देखा होगा कि उसमें क्लियर चीज़ें नहीं दी गई थी कि कितनी सीटें ऐड होके कितनी सीटें हो चुकी हैं, तो वो क्लियर नहीं था Notification. तो अभी जो है उस Notification को चेंज करके आप देख सकते हैं कि यहाँ पे वो कल वाला Notification नहीं दिख रहा है। और आज जो Notification आया अट्ठारह तारीख में, यहाँ पे देखिए वो वाला पहले का Notification हटा के नया एक Notification अपलोड हुआ है और इसमें जो क्लियरली मेंशन किया गया है कि कहाँ पे कितनी सीटें इंक्रीज़ हुई हैं। पहले मैंने बताया था कि नई ये जो अपडेट आएगी उससे क्लियर होगी, तो अब जाके मैं ये वीडियो बना रही हूँ। इसमें आप देख सकते हैं कि पूरी डिटेल Notification आ चुकी है, अट्ठारह जनवरी का ये अभी अपडेट हुआ है। उसके बाद से कल जो सीटें बढ़ाई गई थी, कितनी सीटें पहले थी और कितनी बढ़ाई गई, यहाँ पे देख सकते हैं आप। एन यू एच एम में स्टाफ नर्स की सीटें तेईस बढ़ाई गई हैं, पहले जो छः सौ चौरासी सीटें थी वो सात सौ सात हो चुकी हैं। फिर ए एन एम की आठ सौ सात थी तो आठ सौ तेरह हो चुकी हैं। फार्मेसी की भी यहाँ पे देखिए दो सौ नौ थी तो दो सौ ग्यारह, यहाँ पे तीन सीटें इंक्रीज़ हुई हैं। तो ऐसे करके ये टोटल लगभग जो छः हज़ार दो सौ तीन वैकेंसी थी, अभी वो चार सौ आठ सीटें बढ़ के छः हज़ार छः सौ ग्यारह वैकेंसी हो चुकी है। और ये जो है यहाँ पे देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज दिया गया कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में कितनी वैकेंसी बढ़ी हुई हैं। कल का Notification क्लियर नहीं था, वीडियो में मैंने बताया था कि इसमें अभी क्लियर नहीं हो रहा है कि क्या चीज़ है, पर अभी है इन्होंने अपनी गलती को एक्सेप्ट करते हुए पूरी डिटेल एडवर्टीज़मेंट यहाँ पे पूरी डिटेल यहाँ पे दे दी गई है कि कितनी वैकेंसी बढ़ी है। कहीं ना कहीं अच्छी अपॉर्चुनिटी है यहाँ पे कैंडिडेट के लिए, सीटें बढ़ गई हैं अच्छे से। जो लोग का भी एग्ज़ाम हुआ है आज, तो जो जो टॉपिक पूछे गए थे सेम टॉपिक को आप डिटेल में पढ़ के जाइए। नेक्स्ट एग्ज़ाम में भी लगभग वही सेम सेम टॉपिक आता है। नॉर्मलाइजेशन में ऐसा होता है कि क्वेश्चन Paper जो होता है सेम पैटर्न पे आता है। अगर एक, एक Paper में किसी टॉपिक से उठाया तो नेक्स्ट वाले Paper में भी उसी टॉपिक से दूसरा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो अभी भी टाइम है, जिनका रिमेनिंग एग्ज़ाम बचा हुआ है सभी लोग मन लगा के तैयारी करें, इस बार आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, bye.